नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे जो बेस्ड है ऑनलाइन इंफॉर्मेशन पर, यानी मैं इंफॉर्मेशन ऐसी लेके आता हूँ जो आपके काम आए। आजकल मैं CrypTocurrency के ऊपर न्यूज़ जो है आपके सामने लेके आ रहा हूँ टाइम टाइम पे। ऐसा ही एक न्यूज़ लेके आया हूँ दिवाली के शुभ अवसर पे। सबसे पहले तो आपको हैप्पी दिवाली मेरी तरफ से, और मैं चाहता हूँ कि आपके घर में लक्ष्मी माता और गणेश जी जो है धन वर्षा जो है करें, कुबेर जी भी आए और आपके धन वर्षा करें। अगर कुबेर की बात हुई है तो आपको मैं बता दूं, अभी हाल ही में Coinswitch Kuber के CEO ने दिवाली को लेके एक बहुत ही बड़ा अपना इंटरव्यू दिया है, जिसमें जिसमें उन्होंने कहा है कि भाई यदि आप दिवाली के टाइम पे आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो हो सकता है कि आपका अमाउंट जो है जितना भी लगाए उसका डबल या ट्रिपल जो है होने की संभावना जो है इस टाइम पे बढ़ जाती है। क्योंकि इस टाइम पे क्या है, मार्केट जो है थोड़ा डाउन गया हुआ है, और ये डाउन जो मार्केट गया हुआ है इसमें आप कुछ भी CrypTocurrency लेते हैं तो आपको अपने अमाउंट का जो भी क्वांटिटी होता है क्रिप्टो कॉइन्स का या टोकन का ज़्यादा मिलता है, और बाद में जब वो हाइक जाते हैं या अप जाते हैं तो उसकी वैल्यू जो है ऑटोमेटिक बढ़ जाती है। तो ये बहुत ही अच्छा टाइम है आपके लिए यदि आप CrypTocurrency पे इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो। परंतु मैं आपको ये कहना चाहूँगा, इन्वेस्टमेंट आप उतना ही करें जितना आप झेल सकें या उतना जितना कि आप इजीली इन्वेस्ट कर सकें, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। क्योंकि ये मार्केट है, इसमें कभी कभार पैसों का लॉस भी हो जाता है, यानी कि जितना पैसा आपने लगाया है हो सकता है उसकी वैल्यू जो है काफ़ी कम हो जाए, हो सकता है कि उसकी वैल्यू जो है डबल ट्रिपल या इससे भी ज़्यादा हो जाए। तो आप उतना ही इन्वेस्टमेंट कीजिए जितना आप इजीली कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है ये इंटरव्यू, क्या ये Coinswitch Kuber के जो CEO ने क्या कहते हैं इस दिवाली के शुभ अवसर पर। चलिए सुनते हैं उनकी बातें और उसी के अकॉर्डिंग हम अपना प्लान जो है बनाते हैं CrypTocurrency को लेकर।
और अब वक्त है हमारे पहले सेगमेंट चर्चा का, जो हम करने वाले हैं विमल सागर के साथ। ये Coinswitch Kuber के सीओओ हैं और इस शो के लिए Coinswitch ने एनडीटीवी के साथ पार्टनर किया है। और इनसे भी मेरा पहला सवाल यही होने वाला है जो हमारा आज का मुद्दा है कि क्या भारतीय CrypTocurrency को उस नजरिए से देख सकते हैं जिस नजरिए से वो अब तक सोने को देखते आए हैं। सबसे पहले मैं आपका ओपिनियन लेना चाहता हूं क्योंकि आप इस इंडस्ट्री से हैं, तो आपका क्या ओपिनियन है?
सो, uh, सबसे पहले अरुण uh, मुझे अपने शो में बुलाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। uh, जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे देश में दिवाली और धनतेरस के दिन सोना खरीदने का चलन रहा है। लोग सोने को uh, निवेश के लिए खरीदते हैं जिससे वो लाभ कमा सकें। uh, अगर हम देखें तो पिछले कुछ सालों में बिटकॉइन, इथीरियम और ऐसी बहुत सारी CrypTocurrencies हैं जिन्होंने सोने से भी काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है।
और आज के समय में लोग CrypTOCURRENCY को भी इन्वेस्टमेंट या निवेश का एक बहुत अच्छा जरिया समझ रहे हैं। सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि बिटकॉइन में आप केवल सौ रुपए में निवेश कर सकते हैं। आप सौ रुपए चाहिए आपको बिटकॉइन खरीदने के लिए, उसमें निवेश करने के लिए। तो उम्मीद यही है कि इस दिवाली लोग सोने के अलावा बिटकॉइन में भी निवेश करेंगे।
कि आपकी उम्मीद तो ये रहेगी ही, लेकिन एक सवाल मेरा और ये था कि ऐसे में तो लोग ये भी कह सकते हैं कि अब तो डिजिटल गोल्ड भी है, तो उसके अगेंस्ट आप कैसे देखते हैं CrypTOCURRENCY को?
नहीं, डिजिटल गोल्ड डेफिनेटली है। और एक चीज मैं आपको बता दूं कि लोग बिटकॉइन को भी डिजिटल गोल्ड बोलते हैं। तो जो आप डिजिटल गोल्ड आप लेते हैं तो उसकी वैल्यू भी तो आ, सोने की ही वैल्यू रहेगी ना। तो अगर आप रिटर्न देखें तो आ, आ, सोने के, आ, की अपेक्षा बिटकॉइन का रिटर्न काफी अच्छा रहा है पिछले कुछ सालों में। अगर आप लास्ट के चार पांच साल जैसे आप अभी ग्राफ दिखा रहे थे तो बिटकॉइन का रिटर्न काफी अच्छा रहता है सोने की तुलना में। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो बिटकॉइन एक बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट है।
और अब मुझे ये बताइए कि आप एक एक्सचेंज हैं, तो दिवाली के दौरान, पिछली दिवाली का चलिए आप एक उदाहरण अगर दे सके, कैसा रिस्पॉन्स रहा था, क्या कुछ सर्ज रहता है?
हम्म, आ, जी बहुत रहता है। तो जनरली दिवाली के दिन सबसे अच्छी बात ये होती है कि जो लोग जैसे जो आप फ्रिक्वेंट ट्रेडर नहीं है, आप महीने में एक बार खरीदते बेचते हैं या आप मार्केट को मॉनिटर करते हैं, जब आपको लगता है कि सही समय होता है खरीदने का तब आप खरीदते हैं, वैसे लोग भी दिवाली के दिन खरीदते हैं। और गतिविधि जो हमारे एक्सचेंज में बहुत ज्यादा रहती है दिवाली के दिन।
क्या आप, आप लोग, आप लोग भी मुहूर्त ट्रेडिंग जैसी कोई चीज है वो लॉन्च करते हैं या अनाउंस करते हैं?
और एक तो मुहूर्त ट्रेडिंग का जो वर्ड आता है बेसिकली ये स्टॉक मार्केट के टर्म में यूज होता है, क्योंकि स्टॉक मार्केट पूरे दिन दिवाली के दिन बंद रहता है। पूजा के बाद केवल एक घंटे के लिए मार्केट खुलता है जिसमें लोग खरीदारी करते हैं।
हम्म।
CRYPTO के संदर्भ में ये अलग होता है क्योंकि CRYPTO 24 घंटे खुला रहता है, आपको पूरी आजादी होती है, आप दिन में जब चाहें तब CRYPTO खरीद सकते हैं। एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि दिवाली के दिन जो मुहूर्त ट्रेडिंग का समय होता है उस टाइम पे हमने लास्ट ईयर, पिछले साल हमने देखा कि बहुत सारे लोगों ने जो अपनी पहली खरीदारी करी थी वो एक सौ एक रुपए का बिटकॉइन खरीदा, जिसको कि हम शगुन मानते हैं। तो आ, लोगों का झुकाव काफी बढ़ रहा है बिटकॉइन की तरफ, CrypTOCURRENCY की तरफ, और ये इन्वेस्टमेंट के नजरिए से काफी अच्छा संकेत है।